आपको लेकर चलते हैं मध्य प्रदेश। JP Nadda संबोधित कर रहे हैं। दरअसल आज संकल्प पत्र जारी होने, क्या कुछ कह रहे हैं सुनिए जरा।
और सबसे बड़ी बात यह होती है कि पार्टी की अपनी मॉनिटरिंग सिस्टम से समय समय पर हम उसको मॉनिटर करते हैं। इसलिए जब मैं ये आपसे चर्चा करता हूं तो मैं ये कह सकता हूं कि हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के सुपरविजन में चाहे MP का डेवलपमेंट हो, चाहे किसी और स्टेट का डेवलपमेंट हो, उसमें जो मूल बात होती है वो होती है गरीब कल्याण, और गरीब कल्याण के लिए एम्पावरमेंट ऑफ the poor, उसके लिए रिफॉर्म्स, ट्रांसफॉर्म एंड परफॉर्म। आप उसके लिए पॉलिसी में भी रिफॉर्म्स लाओ, कुछ चीजें बदलनी हो तो वो भी बदलो, और उसको अपने एक्टिविटी में लाओ। इस बात को हम हमेशा एम्फेसाइज करते रहे। और जब मैं सारी बातें आपसे कर रहा हूं, अभी थोड़ा सा इन्होंने इंडिकेशन किया हमारे शिवराज सिंह जी ने, लेकिन मध्य प्रदेश के इलेक्टोरेट के सामने मुझे इस बात को भी स्पष्ट करना है कि क्योंकि बीस साल भारतीय जनता पार्टी ने राज किया है, तो बीस इयर्स बिफोर मध्य प्रदेश कैसा था, ये आज की फर्स्ट जनरेशन जो है वो आज की जो यंगर जनरेशन है उसको शायद उसका अंदाजा भी नहीं है, वो जानते भी नहीं है कि किस तरीके का मध्य प्रदेश था। और इसलिए ये मेरी जिम्मेवारी हो जाती है कि आपके माध्यम से हमारी यात्रा रोड मैप कैसी रही है वो भी मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। इशारे के रूप में शिवराज जी ने रखा था, लेकिन उसको रूप देने के लिए अगर मैं इंडस्ट्रियल ग्रोथ की बात करूं, क्योंकि आप सब पत्रकार हैं, आप लोगों ने सारी चीजों को कवर किया है, दो हज़ार तीन में zero point six one percent growth rate थी इंडस्ट्रियल ग्रोथ की। Today the industrial growth is twenty four percent of Madhya Pradesh. यह है ट्वेंटी इयर्स की यात्रा। अगर मैं फूड प्रोडक्शन की बात करूं तो फूड प्रोडक्शन हमारा फोर टाइम्स बढ़ा है। दो हज़ार तीन में हम एक सौ उनसठ लाख मैट्रिक टन थे और आज हम छह सौ उन्नीस लाख मैट्रिक टन हो गए हैं। उसी तरीके से इरिगेटेड लैंड दो हज़ार तीन में चार हज़ार दो सौ इकतीस हेक्टेयर था जो इरिगेटेड लैंड थी, आज सोलह हज़ार दो सौ तिरासी हमारा हेक्टेयर इरिगेटेड लैंड है। मैं अभी रीवा के बाजार में शाम को गया था, तो मैंने उसकी रौनक देखी, मैं एक पब्लिक मीटिंग में जाना था, तो मैंने कहा ये रीवा तो बिल्कुल बदल गया, इसकी रौनक बाजार की। You will be astonished to know कि सबसे ज्यादा मोटरसाइकिल परचेज देश में रीवा में हुआ है। This shows that the purchasing capacity of the farmers कितनी बढ़ी है।